हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो माम आपको ये बताने जारों की कैसे आप अपने Vivo Y1S Android मॉयल फोन में आप जो है screen locking sound setting को आपना disable कैसे कर सकते हैं यानि के off कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये screen locking sound setting जो है disable होने के बादी setting कैसे काम करेगी आज के इस वीडियो माम आपको detail में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आप ये वीडियो को में start कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में setting page open करना है ठीक है setting page को open कर लिए अपने mobile phone में setting page में आपको आना है नीचे आना है या पर आपको ये option मिलेगा sound and vibration इस option को select करना है अब इसके आगले page में आप आपको नीचे आना है या पर आपको ये option मिल जाएगा screen locking sound, screen locking sound इस option के ठीक सामने आपको ये button दे रखा है इस button को आपको tap करना है तो ये button आपका जो है black color में इस तरीके से off हो जाएगा यानि कि आपकी setting इस तरीके से disable हो जाएगी अभी इस setting जो है disable होने के बाद इस setting कैसे काम करेंगी ये मैं आपको समझा देता हूँ देगी दोस्तों जब भी आप अपने mobile phone की screen को lock करेंगे यानि कि power button को एक पर दबाके आप अपने phone की screen को off करेंगे तो आपके mobile phone से कोई भी sound की आवाज नहीं आएगी और फिर इसके बाद आप अपने phone को unlock करेंगी तो भी आप आपके phone की phone में से कोई भी आवाज नहीं आईगी तो इस setting डिसेबल करने के बाद इस तरीगी से काम करेंगी आपके mobile phone में setting ठीक है अब मैं आपको इस setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूँ आपके mobile phone में इसके लिए आपको करना है यह जो आपके mobile phone का setting page है इसे तो आपको जो ने नीचे की side यह option शो हो जागा screen locking sound का यहाँ पर आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि जब यह आप यह search बार में setting का name आप type करेंगे तो यहाँ पर आपको spelling mistake नहीं करनी है अगर आप यहाँ पर spelling mistake करेंगे ना तो आपको नीचे की side यह option दिखाई नहीं में